कि क्या आप अपने कंपनी खड़ा करना चाहते हैं खुद का कंपनी चाटप कुछ सुराथ करना चाहते हैं यह कुछ सुराथ कर चुके हैं बड़ कुछ दिक्कत आ रहा हैं अगर इस तरह कुछ प्रॉलम है तो यह वीडियो आपके लिए बनने वाला है आपका कंपनी केसे पहले उसके लिए क्या क्या ज़रूरी है क्या करेंगे तो आपकी कंपनी ग्रास्ट्रूट से लेकर ग्राफ लबल तक जा सकता है इसके पार पूरा इंफ्वेशन मेरा चैनल पर ही मिलता है और बाकि आपको काफी सारे मोटिवेस्ट्रूर वीडियो आप देखे होंगे काफी सारे बाते आप लोग सुने होंगे बाकि इस तरह बाते डीपली बाते कोई नहीं बताने वाला है क्योंकि क्या रहता है कि आज केट में जो अगर कोई मोटिवेस्ट्रूर की बात मान लिया जाए तो लोग सिर्फ मोटिवेट कर लाएंगे मनलब कुछ स्टूरी सुना के आपको मोटिवेट कर देंगे बाकि दोस्तों रियालिटी जो है वो चिज़े सिर्फ इसे से नौई मिल सकता है आपको और मैं आपको बता सकता हूँ जो रियालिटी है बाकि दोस्तों यह है कि जो सच और जो बात सही है मैं वही बता रहा हूँ मेरा चैनल में वही कंटेंट डाल रहा हूँ कि आपके कुछ काम पर ठीक है और आज का टॉपिक होने वाला है आप बिजनस को स्टार्ट केसे करें मतलब आपके पास पुंजी कम है आपको चाहिए बहुत सारे पैसा चाहिए बिजनस बहुत बढ़ा करना है तो यह जो टॉपिक आज से शुरू हो रहा है आज से शुरू हो रहा है कि पहले से में काफी सारे मार्केटिंग के बारे बता चुका हूँ अगर आप चाहते तो मेरा चैनल को जाकर विजिट कर सकता हूँ इसकी आपको अपना बिजनस को स्टार के से करें how to start a business बिजनस को शुरू करने के लिए क्या क्या ज़रूरी है क्या क्या requirement आपको ड क्या क्या requirement है आपको कैसे advertising करना है कैसे publicity करना है यह सब काफी सारी से इसी चैनल में बताऊंगा और इसी वीडियो की मज़न से प्लेलिस्टी बनाऊंगा और उसको इसकी बारे में समझाऊंगा तो पहले चाली आप देखते हैं आज पहला दिने और आज की जो सुरुआत जो होता ह आपको वह स्टेस्वाली क्या है कि आपके अगर कोई start-up सुरू करने जा रहे हैं आपके पहले देखिए आपके पास budget किसा है पहले बॉजर की साथ से कोई ना कोई start-up सुरू करते हैं तो budget छोटा हो कोई दिक्क्रत ने 5-10,000 भी हो कोई दिक्क्रत ने बाकि यह है आपकी दिल में और माहिनर में आना चाहिए भाई मैं करूंगा मैं आज से एक निया बिजनस सुरू करूंगा ठीक है ना तो 5-10,000 भी काफी मैं आपको काफी सार आइडिया देने वाला हो भी हूँ ठीक है ना अगर आप वीडियो को अंतर देख से तो काफी सार जी आपको सिखने के लिए मिल जाएगा और अगर मेरा चैनल को सस्क्राइब कर तो आपको मिलेगा निया निया अब्जेट्स जिसे बिसनस कैसे किया ज जाएगा कहां पर कैसे इस तुरह आड़ा आप पैसा कहां इन्वेस्ट करेंगे इसके पूरा इंफ्वेशन इसे नहीं मिलने वाला क्योंकि काफी सारे मोटिवर्स दिखर रहे थे सिर्व आपको बने बने बाते बता थे और इसके अलाबा कुछ नहीं बाकि मैं आपको प् पहले को सिटी पे बिलोंग करते हैं कौन सा छोटा हो बड़ा हो कोई दिक्कत नहीं आप वहां कि पहले आप और इसमें आपको छोटा सा दुकान भी स्टार करें चोटा सा जैसे जूस का दुकान में स्टार करें तो उसके लिए क्या चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ उसी एरिया की नगर निगम में जाकर आप मुंसी पल्डिक ओविश्एन जहां भी रहते हैं वहां पर जाकर एक ट्रेड लैसंस कर लेना आपको आपको नेरवाई जो भी ऑफिसर दे वहां पर जाकर बात कर सकते और ट्रेड लैसंस पहरे करना है क्योंकि अबगर ट्रेड आप कुछ भी बिजनस सुरू कर लेते हैं तो यह भी हो सकता है अगर कहीं चेकिंग आजए और आप फज़ जा सकते हैं इसे ट्रेड लाइसस मस्ट भी रिक्वार्ड और एक दूसरा चीज़े यह है आप पो फूड की रिलेटेड खाने पीने की चीज़े रिलेटेड अगर क करते हैं इसका कुछ थेला भी लगा है आपने तो आप पो उसके लिए FSS AI ठीक है ना इसका एक सार्टिफिकेट का मतलब नहीं कि बहुत पैसा खर्च होगा इसमें नहीं सिर्फ 500-200 कोई कैसा लेता है कि online चार्ज रूपिस बाकि चार्ज आपने हिसाब से कोई किसका क्या क साम रहता है उसकी इताब से वह लोग चार्ज करते हैं ठीक है दोस्तों इसका एक आप पो सार्टिफिकेशन रिजिसेशन ओ ले लेना सार्टिफिकेशन वालग है चोटा वाला थे आपके पास कुछ छोटा ठेला लगा रहा है कुछ छोटे मोटे दुकान है तो आप उसके अब कंटाक्ट भी कर सकते हम इसकी इसके लिए आपको मतद दरू करें ठीक है तो तिसरा हो गया आपका ISO सार्टिफिकेशन दोस्तों आईएसो सार्टिफिकेशन आप वह काफी सार लोग आईएसो आईएसो की नाम पर मनलब हो क्या उसको क्या बोलते हैं इतना पहला के अब क्या बताऊं अंदर की बाते तो बताऊंगा तो आपको सायद मेरे यह वीडियो की पर असरा साकते इसलिए नहीं बताऊंगा कि आईएसो तब जरूत है तब कुछ चीज़ें आपको इन्यूश्य कर रहे हैं कुछ अगर मैनिफेक्श्रिंग चीज़ें आप कर रहे है तो आयेशो की ज़रूत नहीं है है ठीक है । चौथा हूगे आपका क two आपको यहां पर करना पड़ेगा जी एस्पुश्य गूड्स और सविस टैक्ट रिशाश्यन आपको चोड़ा बिजन सो बड़ा बिजन सो कुछ भी हो तो आपकी लिए जी एस्ट रिश्यर्श्यन 60 बहुत ही जरूरी है अगर आप जिस्ट रेजिस्न नहीं कराते हैं तो आपका बिजनस आगे चलने वारा नहीं है बाकी बात यह कि दोस्तों अगर यहां पी कुछ क्रैटरी है अगर आपकी 20,00,000 की उपर का बिजनस कर रहे हैं तो जरूरी बहुत है 20 लाग की नीचे है सालाना जो आपकी टरनों हो रहता है 20 लाग की नीचे है तो आपको रिजिशन करना ज़रूरी नहीं बाखी मैं अभी दू सुन रहा हूँ कि अगली मार्च के बाद 2021 मार्च के बाद GST बहुत ही मेंड़ोरी होने वाला है और आपको GST करना ही पड़ेगा बगर GST में आपको कुछ भी बिजनस नहीं चला सकते यसलिए आप GST कर दीजिए अगर GST के बारे में इंफ्रमेशन चाहिए तो काफी सारे नेट में इंफ्रमेशन मिल जाएगा अगर GST रेजिशन करना है तो आप हम से डाइट कंटार्ट कर सकते हैं हम इसके लिए आपको मदद जरूर कर सकते हैं ठीक है दोस्तों और एक चीज़े रहता है जो कि सार्टिफिकेशन में बताऊ आपको अगर कुछ बड़ा से बड़ा विजनस करना चाहिए तो ISI सार्टिफिकेशन भी रहता है वो बड़ा विजनस के लिए जो कि सारणा करोडों की ट्रंजिक्शन अगर करना है और काफी सारे एंप्लोई बगर रखें अपने तो आपके लिए आपको ISI भी चाहिए तो आपको ISI की सार्टिफिकेशन भी बहुत जरुई है तो यह हो गया आपकी सार्टिफिकेशन की बात है अगर आप किस तरह बिजनस या आप अगर क्या चीज़े बिजनस करते हैं अगर कमेंट पर लिखके विजएंगे तो मैं आपको सजेशन कर सकते हूँ आपको क्या सर्टिफिकेशन चाहिए और क्या सब्सक्राइब नहीं चाहिए इसलिए दोस्तों वीडियो को इतना लोग को पहुंच आए जो कि आपको कि इस रियली स्टार्ट करना चाहते है और उन बिजनस को आगे बढ़ाना चाहते है और अभी तक वीडियो को देखने के लिए और इसना प्यार देने के लिए सपोर्ट देने के लिए बहुत बत धन्यवाद राच्छा रगते तो यह वीडियो को लाइक कर अब तक वीडियो को आगे बढ़ाना चाहते है अब तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू और थैंक यू बैरे माउन थैंक यू वह द्यूट आपको